देखो, जब से RDJ ने MCU में रिटर्न एंट्री मारी है तब से उनके फैंस एक्साइट होने के साथ साथ शॉक भी हो चुके हैं। यार मतलब ये कैसे कैसे पॉसिबल है ये? जिस बंदे को हमने अब तक as a super hero Iron Man के अलावा कहीं इमेजिन ही नहीं किया, उसको हम डायरेक्टली सुपर विलन कैसे इमेजिन कर सकते हैं भाई, एज अ Dr Doom. चलो कुछ फैंस का ये कहना है, लेकिन कुछ फैंस ये भी बोल रहे हैं कि क्या Tony Stark ही Dr Doom है? क्योंकि अगर आपने सैन डिएगो कॉमिक कॉन में ध्यान से सुना होगा तो RDJ ने ये सेंटेंस यूज किया,
New mask, same task.
Yes exactly, new mask same task की सेंटेंस यूज करके ही फैंस को उन्होंने कंफ्यूज कर दिया। एक्साइट तो है ही, लेकिन कंफ्यूज कर दिया कि यार क्या Tony Stark ही Dr Doom है। तो इसके ऊपर मैंने करी डिटेल में रिसर्च और आपके सामने वीडियो लेकर आया हूं, तो वीडियो प्लीज पूरा देखना, एंड तक आपको आंसर मिल जाएगा। देखो, जब से ये मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट शुरू हुआ है तो कुछ भी पॉसिबल हो सकता है। जहां पहले बताया जा रहा था कि आयरन मैन को भी हम जिंदा कर सकते हैं, लेकिन लेकिन ऐसे ना करते हुए रूसो ब्रदर्स ने अपने RDJ को वापस लाया as a dangerous villain, as doctor Victor von Doom, बोले तो Dr Doom. लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात है, ये Dr Doom कैरेक्टर आया कहां से? तो ये बात है 1962 की, जहां पर स्टैनली एंड जैक किर्बी ने मार्वल कॉमिक में इस कैरेक्टर का इंट्रोडक्शन किया था। एक्चुअल में बोले तो fantastic four की कॉमिक में इनका इंट्रोडक्शन हुआ, जिस तरीके से सभी कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन किया है। सबसे पहले अगर लाइव एक्शन फीचर फिल्म इसको देखा गया तो 1994 की the fantastic four में देखा गया, बट वो फिल्म रिलीज ही नहीं हुई, जहां उस टाइम पर Dr Doom का कैरेक्टर प्ले किया था जोसेफ कल्प नाम के एक्टर ने। फिर सीधा मूवी बनती है 2005 में the fantastic four नाम से, जहां पर जूलियन मैकमोहन प्ले करते हैं Dr Doom का कैरेक्टर। फिर 2007 में इसका सीक्वल भी बनता है Fantastic Four Rise of the Silver Surfer, but ये दोनों पिक्चर बॉक्स ऑफिस पर नेगेटिव रिव्यू की वजह से उसके बाद अगेन 2015 में the fantastic four movie आती है, लेकिन इसमें इस बार एक्टर चेंज होता है, टॉबी केबन नाम के एक्टर प्ले करते हैं Dr Doom.
खत्म।
बट ये मूवी भी बूम होने से पहले हो जाती है doom. But now the thing is, यहाँ पर Dr Doom की इंपॉर्टेंस तो बहुत ज्यादा थी, लेकिन उसकी इंपॉर्टेंस बरकरार रखने वाला ऐसा कोई चेहरा नहीं मिल रहा था, तो फाइनली मिल गया रॉबर्ट डाउनी जूनियर। बट एक सवाल ये भी आता है कि Why RDJ? तो इसका सिंपल आंसर है कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के चल रहे बुरे दिन और उस बुरे दिन को अच्छे दिन में कन्वर्ट करने के लिए ऐसा कोई कैरेक्टर चाहिए और ऐसा कोई फेस चाहिए जो अच्छे दिन ला सके। तो अब यहाँ पर एंट्री होती है एक ऐसे विलन की जो MCU का एक मेजर विलन ठहरा है। बात हो रही है यहाँ पर एक्टर जोनाथन मेजर्स की, जिन्होंने प्ले किया था Kang the Conqueror, one of the major और main villain of the MCU, जिसको लास्ट टाइम अपने लोकी की सीरीज में देखा होगा या फिर एंटमैन एंड द वास्प, नहीं सॉरी वास्प नहीं, वास्प क्वांटमेनिया में देखा होगा। अब इस पर भाई साहब बनने वाली थी एक मेजर मूवी जिसका नाम रखने वाले थे Avengers the Kang Dynasty. But भाई यहाँ पर होता है एक लीगल लफड़ा जो होता है बहुत ही वाकड़ा तिकड़ा। हाँ, यहाँ पर मार्वल के makers and actor Jonathan Majors के बीच में हो जाता है लीगल इशू, इसकी वजह से मेजर हो जाता है यहाँ से माइनर, मतलब आउट हो जाता है। फिर बंधु यहाँ पर एंट्री होती है अपने रूसो ब्रदर्स की, जिन्होंने इससे पहले Avengers Infinity War and Endgame जैसे हमको पिक्चर दी है। तो उन्होंने बोला कि यार हम अभी इसको अलग नाम देकर रिलीज करेंगे, पुराना जो कैरेक्टर है उसको नए तरीके से इंट्रोड्यूस करेंगे, जो होने में थैनोस से भी खतरनाक होगा। तो कुछ इस तरीके से एवेंजर्स the Kang dynasty बदलकर हो गई Avengers doomsday. अब जरा सोच के देखो भाई, जो मैंने बोला कि ये सुपर विलन होने वाला है, थैनोस से भी ज्यादा खतरनाक होने वाला है, तो किसी भी ऐरे गैरे नत्थू खैरे को नहीं ले सकते हैं, क्योंकि इसके थ्रू MCU का कमबैक भी होने वाला है। और रूसो ब्रदर्स ने खुद इमेजिन किया कि जिन्होंने भी अब तक Dr Doom प्ले किया है उनमें ऐसा पोटेंशियल नहीं था भाई कि ऐसे ऑडियंस को वापस ला सके, इसलिए तो मूवी पिट गई। तो उनके दिमाग में आता है एक ही शख्स, वो है Iron Man the Tony Stark, बोले तो अपना RDJ. अब इनको लेने के पीछे भी एक कहानी है, जहां 2005 की जो फिल्म आई थी the fantastic four, उसमें पहले अप्रोच किया गया था रॉबर्ट डाउनी जूनियर को, तुम भाई साहब Dr Doom प्ले करोगे क्या?
उन्होंने रेडी भी हो गए थे लेकिन किसी और को कास्ट कर लिया बाद में। लेकिन 2008 में इनको मिलती है आयरन मैन। लेकिन अब नसीब देखो 2005 के बाद जो इंसान Dr Doom प्ले करने वाला था पहले, आज 20 साल बाद उसको ही मिलता है ये चांस प्ले करने का। किस्मत का लिखा है भाई। और RDJ ने खुद बोला है कि मेरे को ये कैरेक्टर प्ले करने के लिए कोई आपत्ति नहीं है, क्योंकि मेरे को भी ऐसे चैलेंजिंग कैरेक्टर प्ले करने में इंटरेस्ट है जहां पर मैं सिर्फ आयरन मैन बनकर नहीं रहना चाहता हूं और अच्छे अच्छे कैरेक्टर प्ले करना चाहता हूं, चाहे वो हीरो हो या फिर विलन हो, मैं अपनी जान फूंक दूंगा उसमें,
जान दे देंगे इसके लिए।
बट पर यहाँ पर एक बात आती है कि RDJ ने चलो दोनों कैरेक्टर प्ले कर रहा है, क्या Tony Stark मतलब जो आयरन मैन है उनका कनेक्शन Dr Doom से है? तो देखो भाई लोग, इसका सिंपल आंसर है, है भी और नहीं भी। तो इसके पीछे बताया जा रहा है दो ऐसी कॉमिक्स हैं, जहां पर फर्स्ट कॉमिक है द fantastic four कॉमिक, जिसमें literally first time doctor Doom का इंट्रोडक्शन हुआ था, और जहां सेकंड कॉमिक में बताया जा रहा है कि Tony Stark और Dr Doom एक ही क्लास में है और किसी रीजन की वजह से उनको अपना कैरेक्टर स्विचिंग करना पड़ा। मतलब किसी एक्सपेरिमेंट के थ्रू Tony Stark और Dr Doom ने अपना आपस में माइंड, अब पूरी तरीके से डिटेल में एक्सप्लेनेशन दूंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, तो आपको ये कॉमिक पढ़नी है तो आप पढ़ सकते हो। तो हो सकता है ये लोग ऐसे मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट जोड़कर हमारे ऐसे थाली में Tony Stark को एज Dr Doom पेश करें। तो देखो भाई, होने के लिए कुछ भी हो सकता है, हम सिर्फ प्रेडिक्ट कर सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं रूसो ब्रदर्स पर, क्योंकि इन दोनों भाइयों ने हमको इन्फिनिटी वॉर, एंड गेम जैसी मूवीज दी है, तो भाई ये लोग क्या कुछ नहीं कर सकते। और वैसे भी इंतजार है सिर्फ दो साल का, ये रिलीज हो रही है Avengers doomsday नाम से 2026 में, और इसके बाद एक और मूवी आ रही है इनकी avengers secret wars 2027 में। RDJ is back, तो मार्वल के अच्छे दिन आ गए। ये थी मेरी फैन थ्योरी, आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना, और कुछ है तो बताओ जरा कमेंट में यार। मिलता हूँ अगली वीडियो में, मैं हूं अजय कुमार, बाय। कुछ नहीं यार, सब मार्केटिंग है, इनको फेमस होना है, इनको वापस आना है, बस खत्म।